नमस्कार आप देख रहें एकॉनोमी का हिसाब किताब और मैं हो अनंदयो चक्रवर्ती मैं बैंकिंग सेक्टर पे आज बात करूँगा जहां पर हमारा कैश को लेकर धन्ना सेट कर रहे हैं मैं यह क्यों कह रहा हूँ क्यों कि आप देखिए कि 30 साल पहले अगर कोई मिडल क्लास का आदमी एक लाक रुपे लगता किसी फिक्स डिपॉजिट में जमापुंजी एक लाक रुपे बहुत होता था 30 साल पहले अपने पूरे रिटार्मेंट का जमापुंजी रखता बैंक म एक हजार रुपे ब्याज मिलता फिक्स डिपॉजिट पर हर महीने आज की डेट पे अगर आप एक लाक रुपे रखेंगे तो आपको मिलेगा सिर्फ साड़े 400 रुपे और वो भी अगर आप किसी लॉंग टर्म में रखे ऐसे बैंक में रखे जो जादा ब्याज दर दे र रही है लेकिन क्यों किया गया यह हमें बताया गया 30 सालों से कि अगर ब्याज दर कम रहे तो क्या होगा कि आसानी से जो बिजनेस कारोबारी है जो बिजनेस चलाते हैं वो लोग लोन ले पाएंगे और वो लोन लेंगे तो वो निवेश जादा करेंगे यानि इन्वेस जा सस्ते मिल रहे हैं ये एक बहुत कहा जाता है बहुत सारे अर्थ शास्त्री भी ये बात कहते हैं आप स्कूल टेक्स्ट बुक में देखेंगे ये भी आपको दिखेगा लेकिन क्या ऐसा हुआ है जी रही क्योंकि पिछले 30 सालों में हमारे देश में गरीब और भी गरीब गए हैं और साथ में जो रोजगार है उसके अफसर कम हो गए हैं बढ़े नहीं हैं पिछले 6 सालों में कम हो गए हैं पहले धीरे-धीरे घटा है और उसके बाद धीरे-धीरे कम हो गया है रोजगार हमारे देश में यानि इससे कोई फाइदा नहीं हुआ है कम सेक्टर बैंक से बड़े-बड़े corporate धन्ना सेटों ने बड़े-बड़े company ने बड़े-बड़े loan लिये हैं और इनको इन्होंने लगाया ऐसे business में जिनमें से बहुत सारे fail हो गए ऐसे business जहां से आमदनी होने का कोई chance ही नहीं था loan लिया ऐसे business पे loss making business में पैसा लगाया है और बहुत ओर ने तो पैसा बेनामी तोर पर हडप लिया कहीं और ट्रांसफर कर दिया जिसको अंग्रेजी में साइफन आफ का जाता है यह मैंने के रहा है यह officially देखा गया है आप जानते हैं कितने सारे लोग पैसे लेके भाग गए और आज भी उन पर case चल रहा है अब देखे कि मोधिकाल भी 2014-15 से लेकर 2020-2021 तक जितने भी loan problem है जो वापस आएंगे या नहीं यह हमें पता नहीं है बैंकों को पता नहीं है इनकों मैं जोड़ू तो सबसे पहले जिसको non-performing asset या खराब loan का जाता है जिसका वापस आने का chance कम है जिसमें ब्याज या principal या installment नहीं आ रहा हो बैंक उसको declare करते हैं ऐसा 2021 के end में 8,34,000 करोड के आसपास asset loan थे एक साल में नहीं जिसको हम NPA या bad loan खराब loan कहते हैं और asset loan जिनको write-off कर दिया गया है यानि वो बैंक के खाते से हटा दिया गया है वो total लगबग 10,44,000 करोड के आसपास सिर्फ 7 साल में 2014-15 से लेकर 2020-21 तक 10,44,000 करोड के loan write-off कर दे गया है हाँ write-off अगर मैं इन दोनों को जोड़ू खराब loan और write-off तो लगबग 19,00,000 करोड का loan ऐसा है जिसको मैं खराब loan कर सकता हूँ और यह जो write-off है कहा जाता है कि देखिए यह write-off ता ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ account से हटता है यानि खाते से हटता है लेकिन bank उसको वापस लोन आने की कोशिश करती रहती है लेकिन हम देखते है कि कितना पैसा वापस आता है जो घराब हो जाते loan उनमें से कितना वापस आता है कि उनमें से सिर्फ 19 प्रतिशत उनके हाथ में recovery हुई है और अगर मैं All India Bank Employees Association का जो डेटा है उसको लूँ जो उन्होंने काफी जाच परताल करके ती तेरा ऐसे सबसे बड़े loan के case जो उन्होंने निकाले हैं उसमें उन्होंने देखा है कि जो loan amount था वो लगभग साड़े चार लाग करोड का था और वापस आया सिरफ एक लाग 62 हजार करोड के आसपास यानि कि 64 प्रतिशत बैंकों के हाथ बैंकों ने गवा दिया और य प्रतिशत बैंक है जो मैं और आप मालिकाना हक है हमारा सरकार अगर सरकारी बैंक है लेकिन ये पब्लिक का है और इन्होंने लगभग 64 प्रतिशत जो इन्होंने लोन दिया था और जादा तर ये corporate के पास गए हैं ऐसे लोन उन्होंने गवा दिया है हाँ वो कहेंगे कि यानि ये इसके बाद इससे जादा और पैसा वापस नहीं आएगा और खरीदा किनों नहीं है ये जिसको stressed company का आ जाता है जो वापस पैसे नहीं दे पाए इनको खरीदा है बड़े बड़े company उन्हें बड़े बड़े company ने एक तिहाई दाम में इनको खरीद लिया बहुत ब पब्लिक का cash था ये सारा बैंकों में और अगर आप देखे public sector public का ही bank है और ऐसे bank को में जो cash हमारा cash है उसको लेके धन्ना सेट ash कर रहे हैं और इसके एक और चीज़, एक side का चीज़ साथ में जुड़ा हुआ है कि कहा जा रहा है कि देखी ये public sector bank इतना खराब होते हैं इत पब्लिक सेक्टर बैंकों को खोकला कर दिया यही धन्ना सेटों ने जिनोंने पब्लिक सेक्टर बैंकों को खोकला कर दिया आज वो कह रहे हैं कि पब्लिक सेक्टर बैंक बंद करो हमें बेच दो यानि धन्ना सेटों का चित भी उनकी है पट भी उनकी है आज का शो यहीं तक हमारे चैनल को देखते रहे हैं नीज क्लिक को देखते रहे हैं लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेर भी जरूर कीजिए